Hello friend, welcome to MKS physics classes. हम डिस्कस कर रहे थे रे ऑप्टिक्स में image formed by concave mirror. आज हम देखते हैं principal focus. ये हमारा कॉनकेव मिरर है। अब principal focus को फाइंड करने के लिए हम क्या करते हैं, जो इंसिडेंट रे होती हैं वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल मिरर पर इंसिडेंट करते हैं। जैसे कि ये वाली रेज इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, ये वाली भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, ये वाली भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, ये वाली भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है। तो जब इनका reflection होता है तो ये प्रिंसिपल एक्सिस के किसी एक पॉइंट से पास होती हैं। This is known as focus, this known as focus. अब हम कॉन्वेक्स मिरर के लिए बात करते हैं। ये एक दो रे हमने ले रखी हैं जो मिरर पर इंसिडेंट हो रही हैं, जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हैं। इसका इस साइड में reflection होगा, इस साइड, इसका इस साइड में reflection होगा। जब इनको डॉट डॉट पीछे ड्रॉ करेंगे तो ये प्रिंसिपल एक्सिस के जिस पॉइंट से निकलती हुई प्रतीत होंगी उसी पॉइंट को हम बोलते हैं principal focus of convex mirror.